नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की बात में। दोस्तों आज बात करते हैं अयोध्या की। जी हाँ, अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा समारोह में अब बहुत ही कम दिन बचे हुए हैं। आज 6 जनवरी हो गई और 4 दिन इधर और 12 दिन उधर, 11 दिन उधर, मतलब 15 दिन मात्र बचे हुए हैं और पूरी तैयारियां जो है जोर शोर से शुरू हो गई हैं। अयोध्या किस तरह से सज रही है ये तो तमाम आपने चैनलों पर और सोशल मीडिया पर और तमाम फोटोज़ वगैरह देख लिए होंगे। लेकिन साथ ही साथ एक ये भी है कि जो भारतीय जनता पार्टी है इसे एक मेगा इवेंट बनाने में कोई कसर छोड़ने को छोड़ नहीं रही है। और आपको पता है कि इस इवेंट को राममय बनाने के लिए पूरी तैयारियां तेज हो गई हैं। आपको बता दूं कि 14 जनवरी से ही कार्यक्रम शुरू हो जाएंगे। 500 कलाकार 500 कलाकार जो है वो सांस्कृतिक कार्यक्रम पेश करेंगे अयोध्या में और ये चलता रहेगा, 22 तारीख के बाद भी चलता रहेगा। उधर आपने देखा होगा कि पीएम मोदी साहब जो है हमारे इस इवेंट को लेकर काफ़ी उत्सुक हैं, काफ़ी उत्साहित भी हैं। अभी 30 दिसंबर को अयोध्या आए थे, उन्होंने यहाँ पर अयोध्या धाम रेलवे जंक्शन का उद्घाटन किया, एयरपोर्ट, इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन किया। कल ही उनकी कैबिनेट ने इस इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जिसका नाम पहले श्री राम इंटरनेशनल एयरपोर्ट था, उसका नाम पहले ही डिक्लेयर कर दिया था कि इसका नाम जो है महर्षि वाल्मीकि के नाम पर रखा जाएगा, जिन्होंने पहली रामायण लिखी थी। और कल उसको कैबिनेट से अप्रूव भी कर दिया, सेंट्रल कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया इस नाम को कि अब अयोध्या का जो एयरपोर्ट होगा वो महर्षि वाल्मीकि के नाम से ही होगा। ऑथराइज कर दिया उसे, एक तरह से ऑथेंटिक कर दिया। तो उसके अलावा पीएम मोदी के अगर आप सोशल मीडिया हैंडल को देखते होंगे, खासकर अगर एक्स की बात करें हम, तो उस पर लगातार वो जो कलाकार और जो राम भक्त भजन गा रहे हैं, राम के भजन गा रहे हैं, राम के गीत गा रहे हैं, उनको भी वो शेयर कर रहे हैं। तो ऐसा ही एक गीत उन्होंने स्वाति मिश्रा का शेयर किया था। स्वाति मिश्रा जो है वो छपरा की, बिहार के छपरा की रहने वाली हैं और उनका एक गाना बड़ा पॉपुलर हुआ है, ये राम जी का, राम जी पे गाया है उन्होंने, राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी। ये गाना आपने भी देखा होगा, सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हो रहा है। और पीएम मोदी ने इस गाने को जो है अपने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर जो है इसको रीट्वीट किया या रिपोस्ट किया और इसको अब तक 4 करोड़ बासठ लाख लोग देख चुके हैं। और जब पीएम मोदी ने इसको रिट्वीट नहीं किया था या रिपोस्ट नहीं किया था तो उसके पहले जो है इसे 4 करोड़ 31 लाख लोग देख चुके थे। तो पीएम मोदी के ट्वीट करने के बाद जो है करीब करीब 30 लाख व्यूज़ इसके और बढ़ गए हैं और ये लगातार बढ़ता जा रहा है। उम्मीद की जा रही है कि अगले कुछ दिनों में ये व्यूज़ 5 करोड़ हो जाएगा। तो स्वाति मिश्रा रातों रात जो है राम जी का गाना गा के विश्व प्रसिद्ध हो गई। और उसके बाद इस गाने को जो है, इस भजन को सीएम धामी जो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने भी अपनी एक बैठक जो की उस उसमें एक्स की ये तस्वीर साझा की जिसमें स्वाति मिश्रा ये भजन गा रही हैं।
अब उसके बाद पीएम मोदी ने बुधवार को ये रिपोस्ट किया था। उसके बाद गुरुवार को उन्होंने हंस राज रघुवंशी एक गायक हैं, उत्तराखंड के हैं, माफ़ कीजिएगा हिमाचल के हैं ये, इसमें लिखा हुआ है, तो इन्होंने भी गाना गाया है अयोध्या में आए मेरे राम। ये इसको भी उन्होंने रिपोस्ट किया, साझा किया अपने सोशल मीडिया के पेज पर। और इसको भी अब तक जो है दो हफ्ते में यूट्यूब पर एक करोड़ चालीस लाख लोग देख चुके हैं और पीएम के साझा करने के बाद ये संख्या लगभग डेढ़ करोड़ पार कर जाएगी, ऐसा माना जा रहा है। तो ये रघुवंशी साहब जो हैं वो हिमाचल प्रदेश के सोलन के रहने वाले हैं, तो इनका भी गाना पीएम मोदी ने जो है रिपोस्ट किया। उसके बाद कल जो है शुक्रवार को पीएम मोदी ने जो है जुबिन नौटियाल, पायल देव और मनोज मुंतशिर का गाना जो है मेरे घर राम आएंगे, इनका गाना भी इन्होंने रिपोस्ट किया, आपको पता ही है। और उसके बाद से ये गाना भी बड़ा पॉपुलर हो गया। जुबिन नौटियाल भी जो है वो हिमाचल प्रदेश के ही या उत्तराखंड के ही रहने वाले हैं, इसमें लिखा हुआ है कि उत्तराखंड के रहने वाले हैं जुबिन। और ये गाना जो है उन्होंने गाया है, बहुत सुंदर गाया है। और पीएम ने लिखा भी कि रामलला की भक्ति से ओतप्रोत ये स्वागत भजन दिल को छू लेने वाला है। तो पीएम मोदी ने इस तरह से तीन गाने जो है, तीन राम भजन जो हैं वो शेयर किए हैं उन्होंने, और एक तरह से पूरा जो है माहौल राममय बनाने की कोशिश हो रही है सब सभी के द्वारा। उसके बाद अब पीएम मोदी जिस तरह से रिट्वीट कर रहे हैं या रिपोस्ट कर रहे हैं या शेयर कर रहे हैं अगर इस तरह के गानों को, भजन को, राम भजन को, तो उनकी देखा देखी जो है अब केंद्रीय दूसरे मंत्री भी और बीजेपी के नेता भी जो है इस तरह के गाने खोज खोज के जो है अपने सोशल मीडिया पोस्ट पर लगा रहे हैं। तो पूरा माहौल जो है राममय भक्तिमय होने वाला है या हो रहा है, आप कह सकते हैं। तो मनोज मुंतशिर का ये इंटरव्यू, ये गाना आने के बाद और पीएम के द्वारा शेयर करने के बाद इस इनका इंटरव्यू aaj tak चैनल पे भी कल मैंने देखा कि एक एंकर थे वो जुबिन नौटियाल, माफ़ कीजिएगा, मनोज मुंतशिर का इंटरव्यू ले रहे थे। मनोज मुंतशिर वही हैं जिन्होंने आदि पुरुष लिखी थी और उसके बाद उनकी कितनी छीछा लेदर हुई थी वो तो आपको पता ही है। तो एक तरह से डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की गई है मनोज मुंतशिर के द्वारा और देखना होगा कि वो कितने सफल होते हैं। तो इसी aaj tak पे उनका इंटरव्यू ये दिखाया गया, कल मैंने थोड़ा सा देखा था और मैं इसी पे आता हूँ, aaj tak पे ही आता हूँ। तो aaj tak पे ही आता हूँ और ram mandir पे ही आता हूँ, राम की बात ही करता हूँ आपको मैं। तो aaj tak पे परसों यानी गुरुवार को, आज शनिवार है, गुरुवार को chitra tripathi का एक शो आ रहा है, शाम को आता है dangal मेरे ख्याल से। तो dangal शो हो रहा था और मैं उस शो को देख रहा था। तो उस शो में जो है तमाम लोग आए हुए थे। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी थे, विश्व हिंदू परिषद के एक बहुत ही मशहूर जो है वो प्रवक्ता थे। इसके अलावा ए आई ए एम के वारिस पठान साहब थे। तो वारिस पठान साहब ने जो है बहस जब चल रही थी तो उन्होंने एक सवाल पूछा सुधांशु त्रिवेदी से कि बाकी सब तो ठीक है, ज़रा सा ये बता दीजिए कि जो पहले मूर्ति थी वहाँ पर जो ढांचा हुआ करता था और ढांचा गिरने के बाद भी जो मूर्ति वहाँ पर थी टेंट में, उस मूर्ति का क्या हुआ, वो कहाँ जा रही है। अब तारीफ की बात ये देखिए कि aaj tak जैसे चैनल पर बैठे हुए भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी को इस बारे में कोई ठोस जानकारी नहीं थी। विश्व हिंदू परिषद जिसने ये पूरा आंदोलन चलाया ram mandir का, उसके प्रवक्ता को ये जानकारी नहीं थी कि वो पुरानी मूर्ति कहाँ जाएगी। और सबसे बड़ी बात की जो aaj tak की एंकर थी जिन्होंने ये शो ऑर्गेनाइज किया था, chitra tripathi जी, उन्हों उनको भी ये जानकारी नहीं थी। वो खुद ही पूछ रही थी कि आप बताइए, अब वो पूछ रहे हैं सवाल तो आप बता दीजिए, लेकिन इस सवाल का सही सही जवाब न देके ये दोनों आदमी जो है वारिस पठान के को जो है उल्टी सीधी बातें कह रहे थे, आए बाएं साएं एक तरह से बोल दीजिए बक रहे थे। और मतलब इस इसकी जानकारी उन्हें नहीं थी। और सुधांशु त्रिवेदी जी का मैंने एक एक लाइन मुझे याद है, उन्होंने कहा कि देखिए ऐसा है कि कुछ समय के बाद जो है हर धार्मिक स्थल पे जो है वो परिवर्तन हो जाता है। यानी उनके कहने का मतलब था कि वो अब पुरानी मूर्ति वहाँ नहीं रखी जाएगी, जो मैंने समझा, और अब जो है वो नई मूर्ति रखी जाएगी, नई मूर्ति जो बन रही है। तो आपको जानकारी दे दूँ कि नई मूर्ति तीन बन रही है और तीन में से एक मूर्ति फाइनल हो गई है, तो उसे गर्भगृह में रखा जाएगा। लेकिन सवाल अब भी ज्यों का त्यों बना हुआ है कि जो पुरानी मूर्ति है वो कहाँ जाएगी, वो उसका क्या होगा। इस सवाल का जवाब chitra tripathi के उस शो में किसी के पास नहीं था। मेरे को थोड़ी बहुत जानकारी थी क्योंकि इसी aaj tak चैनल पे मैंने अंजना ओम कश्यप, जो मेरी सहयोगी रह चुकी हैं, बहुत ही तेज तर्रार एंकर हैं और बहुत ही शानदार रिपोर्टिंग करती हैं, ग्राउंड रिपोर्टिंग करती हैं ग्राउंड जीरो से, तो उनके साथ मुझे काम करने का सौभाग्य मिला है। तो उनका एक इंटरव्यू देखा था मैंने, आ, आपके नृपेंद्र मिश्रा जी का इंटरव्यू लिया था उन्होंने, गर्भगृह में ही लिया था, अयोध्या में जो ram mandir बन रहा है उसका, उसमें जो है उन्होंने इंटरव्यू लिया था। तो वो इंटरव्यू मैंने पूरा देखा था और अपने सोशल मीडिया एक्स पर मैंने उसका फ़ोटो शेयर भी किया था। तो उस इंटरव्यू में नृपेंद्र मिश्रा जी ने कहा था कि जो पुरानी मूर्ति है, जो रामलला की मूर्ति टेंट में थी और जिसको बसाने के लिए, जिसको मंदिर, जिसके लिए मंदिर बनाने के लिए इतना बड़ा आंदोलन हुआ, इतनी लंबी लड़ाई लड़ी गई, वो मूर्ति भी गर्भगृह में प्रतिष्ठापित की जाएगी नई मूर्ति के साथ। चूँकि वो छोटी है और दूरी है गर्भगृह में, जो मूर्ति का स्थान होगा, स्थान होगा, जो चबूतरा होगा और जहाँ से श्रद्धालु दर्शन करेंगे, तो उसमें करीब 15-20 फीट की दूरी है। तो चूंकि वो मूर्ति छोटी है तो वो ज़्यादा दूर रहेगी तो वो भक्तों को दिखाई नहीं देगी, श्रद्धालुओं उसका दर्शन नहीं कर पाएंगे, तो उसे उस सिंहासन के आगे रखा जाएगा। ये जानकारी मुझे याद थी, ये इंटरव्यू मुझे याद था और मुझे बड़ा ताजुब हुआ कि इसके बारे में न तो सुधांशु त्रिवेदी को कोई जानकारी थी, न तो chitra tripathi को कोई जानकारी थी और न ही जो है विश्व हिंदू परिषद के जो प्रवक्ता थे उनको जो है जानकारी थी।
लेकिन ये शो देखने के बाद मेरे मन में भी कौतूहल हो गया, मेरे मन में भी उत्सुकता होगी कि क्या मेरी जानकारी गलत थी या मैंने गलत सुन लिया था नृपेंद्र मिश्रा जी को, क्या क्या वाकई जो है अब उस मूर्ति के बारे में कुछ विचार नहीं किया जा रहा है रामलला की मूर्ति के बारे में। तो मैंने कल जो है नृपेंद्र मिश्रा जी से बातचीत की। जी हाँ, मैंने नृपेंद्र मिश्रा जी को फ़ोन किया और उन्हें श्रद्धापूर्वक प्रणाम किया और उनसे अब उनको अपना परिचय देते हुए मैंने उनसे ये सवाल पूछा कि सर मैं ये, ये जानकारी चाहता हूँ, मैं अपनी जो है दुविधा मिटाना चाहता हूँ, कृपया मुझे बताएं कि वो जो पुरानी मूर्ति है उसका क्या किया जाएगा, वो कहाँ होगी। नृपेंद्र मिश्रा जी का मैं आभार व्यक्त करता हूँ, उन्हें प्रणाम करता हूँ इस शो के ज़रिए, और उन्होंने मेरी दुविधा को दूर करते हुए कहा कि जी नहीं अनूप जी, ये मूर्ति भी वहीं गर्भगृह में रामलला के सिंहासन के पास ही प्रतिष्ठापित की जाएगी, ताकि भक्त जो है जो पहले से दर्शन करते आ रहे हैं वो भी इस मूर्ति के दर्शन करेंगे और जो नई मूर्ति जो फाइनल हो गई है, जी हाँ, उन्होंने ये भी जानकारी दी मुझे, हालांकि ये बात कल चंपत राय ने भी बताई अयोध्या में कि रामलला की जो नई मूर्तियां तीन बन रही हैं उसमें से एक मूर्ति फाइनल हो गई है और संभवतः उसे 18 जनवरी को ही अयोध्या में आ, मतलब मंदिर में जो है गर्भगृह में चबूतरे पर या सिंहासन पर जो भी आप कह लीजिए वहाँ पर प्रतिष्ठापित कर दी जाएगी। लेकिन भक्तों को जो है दर्शन इसके 22 तारीख के बाद ही हो पाएंगे या बाईस। तो ये एक तरह से बहुत बड़ी दुविधा थी, बहुत बड़ा मतलब सवाल था। ये नृपेंद्र मिश्रा जी ने इस, इस सवाल का जवाब देकर मुझे कृतार्थ कर दिया और मेरी दुविधा को दूर कर दिया। तो मैंने सोचा क्यों ना ये जानकारी जो मुझे मिली है कि ये जानकारी मैं आपसे भी साझा करूं कि पुरानी मूर्ति को लेकर अगर कोई भी संशय है, शुभा है, शक है तो उसे आप दूर कर लीजिए। पुरानी मूर्ति भी गर्भगृह में प्रतिष्ठापित होने जा रही है। और सिर्फ पुरानी मूर्ति ही नहीं, नृपेंद्र मिश्रा जी ने मुझे ये भी बताया कि पुराने मंदिर में, यानी टेंट वाले मंदिर में जहां हम पहले जाते थे, बचपन में दर्शन करने जाते थे या आज से दो चार साल पहले जाते थे या इस प्रतिष्ठापन समारोह के पहले जहां जाते थे लोग दर्शन करने, वहां पर की जितनी मूर्तियां हैं वहां पर वो सारी मूर्तियां जो है रामलला के सिंहासन के इर्द गिर्द अगल बगल जो है उनको प्रतिष्ठापित किया जाएगा। उसमें से एक भी मूर्ति इधर उधर नहीं की जाएगी। तो एक बहुत बड़ी जानकारी दी उन्होंने नृपेंद्र मिश्रा जी से निजी ने, और मैंने नृपेंद्र मिश्रा जी को प्रणाम किया। मैंने उनसे ये भी कहा कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, मैं आपसे मुलाकात करना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा कि वो जब भी अयोध्या आएंगे आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा और मेरे पास जिस हिसाब से सुविधा रहेगी, समय जिस हिसाब से मुझे उपलब्ध होगा, तो मैं आप, आपको ज़रूर आपसे मिलूँगा। तो मैंने उनको प्रणाम किया, मैंने उनका आभार व्यक्त किया, हृदय से आभार व्यक्त किया और यही सोचा कि ये जानकारी मुझे आपसे ज़रूर साझा करनी चाहिए आपके अपने इस प्रोग्राम के ज़रिए, अपने इस चैनल के ज़रिए, और आप भी इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक साझा करिए कि रामलला के मंदिर में 22 जनवरी को जो पुराने हमारे रामलला है, जिनका दर्शन करने हम जाते थे, हमारे बाप दादा जाते थे दर्शन करने, वो मूर्ति भी वहाँ पर गर्भगृह में प्रतिष्ठापित की जाएगी। इस बारे में कोई भी शुबहा, कोई भी शक नहीं होना चाहिए किसी को भी।
तो अब मुझे लगता है कि ये जानकारी मुझे पहुंचाकर मुझे भी आत्मिक खुशी हो रही है। आपको भी अगर इसके बारे में जानकारी नहीं होगी तो आपको भी जानकारी संतोष होगा, अच्छा लगेगा, खुशी मिलेगी कि पुरानी रामलला की मूर्ति भी हमारी गर्भगृह में स्थापित होगी। जो नई मूर्ति फाइनल हो गई है उसके साथ अब नई मूर्ति में से कौन सी मूर्ति फाइनल हुई है इसके बारे में भी मैंने उनसे पूछा नृपेंद्र मिश्रा जी से, लेकिन उन्होंने मुझे बताया नहीं। उन्होंने कहा कि समय आने पर, उचित समय आने पर इसका, इसकी घोषणा कर दी जाएगी और जिसकी घोषणा कल चंपत राय ने की अयोध्या में कि मूर्ति फाइनल कर दी गई है, लेकिन कौन सी की गई है इसके बारे में उन्होंने नहीं बताया। और मुझे लगता है कि या तो 18 तारीख को या फिर 22 तारीख को ही इस बात का पता चलेगा कि जो तीन नई मूर्तियाँ बनाई गई हैं उसमें से कौन सी मूर्ति फाइनल की गई है। और उसके साथ जो है जो पुरानी मूर्ति है रामलला की और उस, उस मंदिर की और जो दूसरी मूर्तियां हैं वो भी वहाँ प्रतिष्ठापित की जाएंगी। तो मुझे लगता है कि आपका शक दूर हो गया होगा और अगर किसी को इस बारे में कोई शुबा होगी या शंका हो तो वो दूर हो गया होगा। और इस जानकारी को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए और ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप जो है हमारे चैनल को ज़रूर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं, आपको बताते रहेंगे इस तरह की खबरें, इस तरह से चीज़ें हम आगे वीडियो में भी बताते रहेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ, जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।